जब भी किसी वेक्ति के जीवन में सनी की साड़ी साती दस चलती है तो वेक्ति के जीवन में सकरात्मक और नकरात्मक दोनों तरह के प्रभाव देखने को मिलते हैं जो वेक्ति को अलग-अलग रूप से प्रभावित करता है अगर आपके जीवन में सनी की साड़े साथी चल रही है तो आपका जीवन भी ऐसे ही प्रभावित हो सकता है अगर सनी की साड़े साथी चल रही है और आप नहीं जानते कि आपके जीवन में क्या-क्या प्रभाव पढ़ने वाला है तो आप इन प्रभावों को जानकर पता लगा सकते हैं कि आपके जीवन में भी सनी की साड़े साती का सकरात्मक या नकरात्मक प्रभाव किस तरह से पढ़ा है सनी की साड़े साती वैदिक जोतिस में एक महातुपून जोतिस्री घटना कहा जाता है यह ओधी तब होती है जब सनी ग्रह जन चंदररासी से बारवे पहले और दूसरे घर में गोचर करता है यह लगभग साड़े सात वर्स तक का होता है जिससे वैक्ति के जीवन पर विभीन प्रभाव पढ़ते हैं सनी की साड़ी साती का प्रभाव जोतिस के छेतर में आकरसक और चिंतक दोनों विशेयों को माना जाता है इसका प्रभाव चुनोती पुन और परिवर्दन कारी दोनों तरह के हो सकते हैं इस प्रिच्वल वर्ड में आप सभी का हार्दिक स्वागत है अगर अभी तक आपने इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि ये लेटिस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके पूरी बात जरूर ध्यान से सुनें आपको लाप प्राप्त होगा सनी के साड़े साथी का परिचा जानते हैं सबसे पहले बात सनी अक्सर अनुशासन, जीमिदारी, कड़ी महनत से जुड़ा हुआ होता है जब यह चंद्र रासी से बारवे घर में प्रवेश करता है तो इसका साड़े साथी चरन सुर्व हो जाता है साड़े साथी को तीन भागों में विभाजित किया जाता है प्रतेक भाग लगबग ढाई वर्स तक का चलता है जैसे कि सनी बारवे घर, पहले घर और दुसरे भाव में गोचर करता है तो ऐसा कहा जाता है कि वैक्ति के जीवन में विभिन पहलों को प्रभावित करने का संकेत देता है प्रत्थम चरन में मानसिक इस्थिती पर प्रभाव डालता है जब सनी देव की साड़े साथी के प्रारिम्भिक चरन सुरवात होते हैं तो इस दवरान जैसे ही सनी देव चंदर रासी से बारवे घर में गोचर करता है तो व्यक्ति को दबाव और चुनोधियों का सामना करना पड़ता है उन्हें अलग-अलग तरह की समस्या आनी सुरू हो जाती है यह मांसिक तनाओं को बढ़ा देता है चिंताओं को बढ़ा देता है आपको लोगों से अलग करने का संकेत देता है आपके भावनाय नकरात्मक रूप से प्रभावित होना सुरू हो जाती है इस समय आपको आत्म रेक्षन या अपने मुल्यांकर्ण पर समय देना चाहिए और व्यक्ति को अपनी प्रात्मिक्ताओं और लक्षों को पुनर मुल्यांकित करके सुसजित करना चाहिए ताकि आप बहतर रूप से अपने एम, अपने किलियार्टी में फिक्स हो सके ताकि आपको किसी रूप से नकरात्मत प्रभाव ना पड़े दूसरा चरण वैक्तिगत या वैसाईक जीवन में चुनावतियों को दर्शाने का संकेत देता है जैसे ही सनी पहले घर में प्रवेस करता है साड़े साती का प्रभाव वैक्ति के वैक्तिगत और वैक्तिगत जीवन पर अधिक इसपस्ट हो जाता है इससे रिस्तों में चुनावति आना सुरू हो जाता है कैरियर में बाधाएं आना सुरू हो जाता है ना किसी ना किसी रूप में विकास में बाधाएं उत्पन होना सुरू हो जाती है यह ऐसा समय होता है जिसमें बाधाओं को दूर करने के लिए दिर्ड़ता और कड़ी महनत करने की जरुवत होती है तीसले चरण परिवर्तन और विकास से जुड़ा हुआ होता है सनी देव की साड़े साती में तीसले चरण जिसे हम अंतिम चरण के नाम से जानते है जब सनी देव दूसरे घर में गोचर करता है तो यहां अवधी परिपक्वता और विकास की भावनाओं की विसेस्ता होती है पिछले वर्सों से मुल्यांकन और सबक सीख कर आपने जो जीवन में कुछ परिवर्तन किया है वहां वैक्तियों को चुनाओतियों से लड़ने और सामना करने की सक्ति देता है वैक्ति चुनाओतियों से निपटने के लिए खुद को बहतर ढ़ंग से सुसजित कर पाता है जिससे बड़े से बड़े चालेंजेस को भी एक्सेप करके हल कर लेता है पहले चरन के दोरान वैक्तिगत और वैसाई चेतरों में के गए प्रयासों के परणाम सरूपूँ के कारण रिस्तों में नकरात्मक प्रभाव उत्पन होना सुरू हो जाता है जैसे तनाओं और चुनाओतियों का नकरात्मक प्रभाव पड़ता है इस अधी के दोरान वैक्ति को साररिक और मासिक रूप से ससक्त होने की जरुबत होती है अपने आपको आत्म देखभाल करने की जरुवत होती है इस समय अगर आप परसान होते हैं तो लोग आपको और अधीक परसान करते हैं तो ऐसे समय में आपको इस दोरान वैक्ति गत समнд्धों को बहतर करने के लिए अपने तनाओं को कम करने के लिए अपनी जिम्मिदारियों को बहतर रूप से समझने के लिए धैर रखने की आफशक्ता होती है इस दानान व्यक्ति को प्रभावी ढंग से समात करना और अपने रिष्टों को बहतर करना एक महतुपून कारक होता है अगर ऐसे समय में आप अपने रिष्टे को सम्भाल नहीं पाते हैं तो आपके रिष्टे विखनना सुरू हो जाते हैं स्वास्थ संबंधी चिंताएं सनी की साड़े साथी से उत्पन्न तनाव और चुनोतियों का स्वास्थ पर गहरा प्रभाव पड़ता है इस ओधी के दौरान वेक्तियों को सालरिक और मासिक रूप से आत्म देखभाल की प्रात्मिक्ता देने की सलह दी जाती है आपको नीमित रूप से वयाम करना चाहिए संतुलित अहार करना चाहिए आपको खान पान पर अपना पुरा ध्यान देना चाहिए अगर तناव सम्मद्धी कोई समस्या उत्पन होती है तो उसे किसी निकिसी रूप में हल करना चाहिए जिससे आप अपने हैपरटेंशन और समस्याओं को दूर कर सकें और सालरिक और मांसिक रूप से स्वस्थ रह सकें सनी के साड़े साथी प्रभाव के कारण आपके जीवन में कैरियर और वित्ती सम्मंदी अनेक समस्याएं और बाधाएं उत्पन हो जाती है हाला कि यहालगाता प्रयास और अनुसासन सिलता के साथ साथ दिल निश्चाय से आप इन चुनोतियों से निपटने में सक्षम हो पाते हैं पर कुछ लोग अपने जीवन में दिल निश्चिता और अनुसासन की कमी के वज़े से जीवन में फैल हो जाते हैं ऐसे समय में आपको अपने कैरियर को बहतर बनाने के लिए नए से नए स्किल और कौशल का विकास करना चाहिए। वित्ती सम्मंदी इस्तिती में आपको मित्यवैता के नियमों का पालन करना चाहिए ताकि आप इस दवरान सौधानी पुरुवक योजना बना कर अपने पालनी की साड़ी साती जब आपकी जीवन पर चलता है तो उस समय आपको अध्यात्मिक विकास पर ध्यान देना चाहिए। इस समय आपकी चुनौतियां अत्यधिक बढ़ जाती है। इस समय अगर आप अध्यात्मिक विकास या सेल्प इंप्रूब्मेंट की और आगे अंदर एक सक्रात्मक एनर्जी बढ़ती जाती है आपके अंदर कई गुन नस्ट भी होते हैं इस समय अगर आप अपने आपको दिर्ड संकल्प और अनुसासित रखकर अध्यात्मिक छेत्रों में विकास करते जाते हैं तो यह आपको आत्म प्रेणा देती है जिसके कारण आ में बहतर हो जाते हैं जो आपको आगे चलकर बहुत लाबदायक शिद्ध होता है या आपके जीवन में बढ़ने वाले लाब को दर्साने का संकेत देता हैं सनी का साड़े साती भले है जीवन के प्रारंबिक और दुती चरण में नुकसान देही होता है लेकिन अंतिम या किसी छेतर में बहतर की ओर ले जाने में हेल्प करता हैं आप अपने आत्म विश्वास चंता कौंसल को बढ़ाने में सक्षम हो जाते हैं जिससे आपके अंदर परिपकवता बढ़ती है और आप एक बहतर जिम्मेदार व्यक्ति बनकर उभरते हैं जो आपको उन उन्नत कि ओल ले जाने में मदद करता हैं जिससे आपके जीवन में सफलता और सम्रिध्धी आती हैं जोति सास्त्र में सनी की साड़ी साती की चुनावतियों और परभाओं को कम करने के लिए अनेक उपचार दिये गए हैं अगर आप इन उपचारों को नीमित रूप से करते हैं त बरभवान शनी देव की क्रीपा आप पर बरसना शुरू हो जाता हैं अगर आप रोज सुबह और साम ओम सम सनिश्ट्राइन नमा का जाप करते हैं तो निश्चित तौर पर सनी की साड़ी साती के नकरात्मक प्रभाओं कम होना सुरू हो जाताएं साथी साथ आप सनी वार वो पीपल के विरिक्ष के नीचे सरसो के तेल का दीपक जला सकते हैं जो आपके जीवन के लिए लापदायक होगा और आपके अंदर सकरात्मक उर्जा का प्रभाव बढ़ते जाएगा जिससे सनी की साड़े साती की चुनोतियों का प्रभाव कम होगा अगर आप हनमान चालि गुनों को बढ़ाने का हेल्प करता है और साथी साथ सनी के साड़े साती के नकरात्मक प्रभाव को कम करने का काम करता है अगर आप भोजन के रूप में सरसो का तेल लेते हैं काले चने लेते हैं या गुड का प्रयोप करते हैं तो यहाँ आपके लिए बहुत लापदायक सिद्ध होता है सनी के साड़े साथी के नकरात्मक प्रभाव को कम कर सकरात्मक प्रभाव में बदलने में हेल्प करता है आज के लिए इतना ही धन्यवाद अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब इस चैनल थैंक यू